भगवान शीव श्रिष्टी के पालनार की रूप में जाने जाते हैं और उनकी आस्ता का प्रमुप्रतिक सोमनात मंदिर जो भारत के गुजरात में सित है यह मंदिर महादेव के बारा जोती लिंगों में से एक है और उनकी विशेश महतुपुन भूमी का भी निवाता है सोमनात मंदिर का इतियास वैक्तिविगत और आत्यादमिक दरस्टी से रोचक है यहां बहुत से महान घटनाए गटी है और उनके पास एक इतियासिक महत्व भी है जो भारती सबता की गहरी दारा से जुड़ा हुआ है सोमनात मंदिर का इतियास उसकी महानता का परमुप पर नाम है जो इसे एक सदेव अमर और दिव्यधार मिक्स तल बनाता है यह मंदिर भगवान शिव की आधिकावय को जीवन्द रूप से महसूस कराता है और बक्तों को उनकी दिव्यता के पर्तिक के रूप में परसंद करता है वीडियो में आगे बढ़ने से वहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाए वेद पुराणों में बगवान शिव को स्ट्रेश्टिक अपालन हार कहा गया है न केवल भारत में बलकि देश वी देशों में महादेव के कई मट और मंदिर स्थापित है सनातन धर्म में बगवान शिव के बारा जोतिलिंगों को विशेश मेहतो दिया गया है यह जोतिलिंग देश के विभिन कौनों में स्थापित है इन में से एक है एत्यासिक सोमनात मंदिर जहां कई बार अकर्मण हूए इस मंदिर को कई बार खंडित भी किया गया और कई बार लुटा गया लेकिन आज भी यह मंदिर अपने सोंदर्या और आस्ता के लिए विश्ववर में पर ख्यात है माना जाता है कि सोमनात मंदिर वर पांच से अधिक बार आकरवन हुआ है लेकिन आस्ता के सामने धर्म की एक नचल सकी यही कारण है कि आज भी यह मंदिर अपने अंगिनत शिर्व वक्तों के लिए आस्ता का किंद्र बना हुआ है इस जोतिलिंग की महिमा श्री भगवत किता, संकत पुराण और महाबारत जैसे कई विद पुराणों में बताई गई है जिनके अनुसार बगवान, शिव को चंदर देव ने अपना स्वामी अर्थात नाथ मांगर तपस्या की थी इस लिए इस जोतिलिंग को सोमनाथ यानि जंदर के स्वामी के नाम से भी जाना जाता है भगवान सोमनाथ का यह मंदिर करीब 150 फीट उचा और गर्वग्रे, सभामंडब और नर्थमंडब इन तीन भागों में विवाजित है इस मंदिर के शिकर पर सित कलश करीब 10 तन बजनी है और यहां 27 फीट उचा ध्वज सदेव इस मंदिर की शोबा को बढ़ाता है 1951 में भारत के पहले राष्ट्र पती डॉक्टर राजेंतर परसाद ने मंदिर का उनकाटन करते हुए अपने संबोधन में कहा था कि सोमनात मंदिर का पूर्ण निर्मान उस दिन तक पूरा नहीं माना जाएगा जब ने केवल इस अधार पर एक भव्य मंदिर बन गया है बलकि परतेख बारतिय के जीवन में वह वास्ट्रीक समर्दी होगी जिस सगंस मर्दी का यह प्राचीन सोमनात मंदिर एक परतिक था उन्होंने आगे शब जोड़तेवे कहा था कि सोमनात मंदिर दर्शाता है कि पूर्न निर्मान रुपी शक्ती हमेशा मिनाज रुपी नागारात्मक से विजह होती है अगर आपको सोमनात मंदिर के बारे में अधिक जानना है तो हमें कमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं अगर आपको अमारे जिए अच्छा लगा तो इस एडिए को लाइक शेयर और अमारे इस चैनल को सब्स्राइब जरूर करें